सो हेलो एवरीवन आज ये वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है क्योंकि आज मैं आपके लिए दो केक के डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये डिज़ाइन आप कोई भी अपने बेसिक केक पे दे सकते हैं और जो मेरा सेकंड डिज़ाइन होगा वो चॉकलेट बेस्ड होगा।
यहाँ पे मैंने वन के जी पाइन फ्लेवर लिया, इसकी फिलिंग फ्रॉस्टिंग मैंने नाइट में कर दी थी। वीडियो के एंड पे मैंने दोनों केक के प्राइस भी मेंशन किए हैं तो आप पूरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा।
यहाँ पे मैंने केक को अच्छे से कवर कर लिया था। उसके बाद पैलेट नाइफ की सहायता से मैं अच्छे से क्रीम को स्प्रेड कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने टॉप में अच्छे से स्प्रेड कर लिया, उसके बाद स्क्रैपर की सहायता से मैं जो वॉल पार्ट है उसको अच्छे से कर लूँगी। फिर पैलेट नाइफ की सहायता से और स्क्रैपर की ही हेल्प से मैं जो केक की फिनिशिंग होगी वो मैं कर दूँगी। और अगर आपको केक की फिनिशिंग और उसके जो एजेस होते हैं वो शार्प चाहिए तो आपकी जो विप्ड क्रीम होती है वो बहुत ही अच्छे से विप हुई होनी चाहिए। आपका केक अच्छे से सेट होगा फ्रॉस्टिंग के बाद और आपकी क्रीम अच्छे से विप्ड रहेगी तो ये आपके जो एजेस होंगे वो अच्छे से शार्प आएँगे। और जनरली मेरे को मैसेज तो आते रहते हैं कि आप विप्ड क्रीम के लिए ऊपर भी एक वीडियो बनाएँ तो वो वीडियो तो मैं ज़रूर बनाऊँगी <laughs> कभी ना कभी। बट अभी बस मैं आपको इतना बता सकती हूँ कि आप कभी भी अपनी क्रीम विप्ड करते हैं तो आपकी क्रीम में कोई भी आइसी टेक्सचर नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो हमें डीप फ्रीज़र में रखनी पड़ती है। तो जब आप कभी भी उसको विप करने के लिए बाहर निकालते हैं तो जब तक वो आइस फॉर्म में रहती है आप बिल्कुल भी उसे विप ना करें। और जब वो प्रॉपर लिक्विड कंसिस्टेंसी में आ जाती है तभी आप विप करें। और अगर कुछ आइस पार्टिकल्स वाले भी पार्ट है तो आप उसे थोड़ा सा रिमूव कर सकते हैं, क्योंकि जब वो थोड़े से उसमें वो आइस पार्टिकल्स होते हैं ना तो आपकी क्रीम तो विप्ड हो जाती है, बहुत अच्छे से होती है, बट उसके बाद ना उसमें बहुत जल्दी मॉइस्चर आ जाता है कुछ टाइम पे ही और आपकी क्रीम भी एकदम सॉफ्ट हो जाती है। फिर चाहे आप उसे फ्रिज में रखें या कैसे भी रखें। और अगर आपकी क्रीम अच्छे से विप्ड होगी तो केक फ्रॉस्ट करते टाइम भी वो ऐसे लिक्विडी फॉर्म पे नहीं कन्वर्ट होगी और अच्छे से स्टिफ रहेगी। बस हाँ, अगर गर्मी है बहुत ज़्यादा तो आपको थोड़ा सा मेंटेन करके चलना है, बट एक केक रेडी होने तक तो वो अच्छे से स्टे कर लेती है बाहर, ऐसा कोई इशू नहीं होता। तो यहाँ पे मैंने रोजेट नोज़ल लिया था, उसकी सहायता से ही मैंने सारे यहाँ पे रोजेट्स बनाए हैं और वॉल पार्ट में भी मैंने थोड़े से उसके डॉट्स लगा दिए हैं। तो यहाँ पे मैंने पिंक जो आइसिंग थी मेरी उसी में मैंने नोज़ल अटैच करके जो मैसेज मेंशन करना था वो कर लिया साइड्स पे। और ये डिज़ाइन क्लाइंट ने एक रेफरेंस शेयर किया था, उन्होंने कहा था कि दीदी काइंड ऑफ आप ऐसा ही बनाना, तो उसमें ये तीन कलर के कॉम्बिनेशन थे। मेंशन करने के लिए यहाँ पे मैंने दो नंबर का नोजल यूज़ किया था और ये तीनों कलर मैंने एक ही आइसिंग से ही बनाते गई। मतलब कि सबसे पहले मैंने ये जो क्रीम वाला था उसे बनाया, फिर उसी में ही पिंक कलर ऐड कर लिया और उसके बाद उसमें थोड़े से पर्पल के ड्रॉप्स डाल दिए तो पर्पल कलर बन गया मेरा। और ये सारे फिर मैंने एक ही पाइपिंग बैग से ही रोजेट बनाए थे। अगर आपको थोड़ा सा भी आइडिया है कि कौन से कलर कॉम्बिनेशन में हम कौन सा कलर डालेंगे तो भी वो प्रॉपर कलर आ ही जाएगा। तो उससे एक तो आपके पाइपिंग बैग बहुत कम यूज़ होते हैं और मेहनत तो कम लगती ही है। पहले नाइफ की सहायता से मैंने जो वॉल पार्ट था उसे थोड़ा सा बस हमें स्प्रेड ही करना था और थोड़ा सा रफ टेक्सचर दिखाना था। उसके बाद यहाँ पे मैंने लाइट ग्रीन के लीव्स बनाए हैं और पाइपिंग बैग को ही मैंने वी कट कर लिया था, उसी से ही मैंने यहाँ पे
लीव्स बना रही हूँ मैं। और इसके बाद थोड़े से मैं इसमें पर्ल्स ऐड कर लूँगी और ये वाला केक की डेकोरेशन मेरी कंप्लीट हो जाएगी। और आज के ये दोनों केक मेरे एक ही क्लाइंट के पास जा रहे हैं। और इन्होंने एक दिन पहले भी एक और ऑर्डर किया था, पर उसकी वीडियो मैंने अपनी शॉर्ट वीडियो में डाली है। तो सोचा ये दोनों केक के डिज़ाइन आज मैं आपके लिए लॉन्ग वीडियो पे ले आती हूँ। तो यहाँ पे मेरे एक Chocolate केक भी रेडी था। इसकी जो भी फिलिंग और फ्रॉस्टिंग थी मैंने नाइट में की थी। नेक्स्ट डे अब इसकी मैं डेकोरेशन कर रही हूँ। यहाँ पे मेरा गनाश भी रेडी है। इसको मैंने फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में रखा है क्योंकि मुझे इससे अपना केक को कवर करना है। क्लाइंट ने कोई भी डिज़ाइन मेंशन नहीं किया था इस केक के लिए। उन्होंने बस कहा था कि जो हमारा पाइनएप्पल है वो आप ऐसा बना देना, बाकी Chocolate केक आपको जैसा ठीक लगे आप वैसा बनाना। बाद में मैंने उनके दोनों रिव्यू भी शेयर किए हैं। उन्होंने स्पेशली कहा है कि आपने जो Chocolate केक का डिज़ाइन था वो भी बहुत अच्छा बनाया था। यहाँ पे मैंने अपने केक को गनाश से अच्छे से कवर कर लिया। मैंने ये गनाश कैसे बनाया है उसकी वीडियो तो मैंने आपके साथ शेयर की है, आप मेरी शॉर्ट वीडियो में देख सकते हैं और मैं ट्राई करूँगी कि इस वीडियो में मैं लिंक भी ऐड कर दूँ। गनाश मेरा बहुत थोड़ा सा सेट हो जा रहा था, हार्ड हो जा रहा था, तो इसलिए मैंने पैलेट नाइफ को थोड़ी सी वार्म वाटर में डिप करके इसकी थोड़ी सी ट्राई किया कि फिनिशिंग में कर दूँ। उसके बाद जो हमारा Chocolate मूस की फ्रॉस्टिंग थी उससे मैं इसकी डेकोरेशन करने जा रही थी। यहाँ पे मैं बाउंड्री में ब्रेड्स की डिज़ाइन दे रही थी। ये फ्लेवर मेरा एक बेसिक Chocolate का था तो उसके अकॉर्डिंग ही मैं इसकी डेकोरेशन कर रही हूँ। आपको अगर ये नोज़ल नंबर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये मेरा एक फेवरेट नोज़ल है। मेरे को कभी भी कोई बेसिक सा डिज़ाइन करना होता है ना तो मैं यही नोज़ल यूज़ करती हूँ और इससे जो एक साइज़ बड़ा होता है वो भी मेरा ही बहुत फेवरेट है। केक के नीचे पार्ट में भी मैं एक थोड़ी सी बॉर्डर दे दूंगी। और यहाँ पे फिर मेरे को थोड़ा सा टॉप में खाली लग रहा था, पहले तो मैंने सोचा कि मैं टॉपर ऐड कर देती हूँ, बट फिर सोचा कि थोड़ी सी जो Chocolate क्रिस्पी बॉल्स आते हैं वो मैं ऐड कर देती हूँ। ये बॉल्स मैंने जो मैं बेकरी मटेरियल्स जहाँ से लेती हूँ, बॉक्सेस मंगवाती हूँ रायपुर से, वहीं से मैं ये लेती हूँ। तो यहाँ पे बेस में मैं मैसेज मेंशन कर रही थी जो क्लाइंट ने मेरे साथ शेयर किया था। डिज़ाइन तो दोनों ही मेरे बहुत बेसिक से थे, बट सोचा कि चलो ठीक है आज आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। और आप लोग के कमेंट्स आते हैं कि आप केक पे जो नेम मेंशन करते हैं वो बहुत अच्छे से ही लिखते हैं, तो मैं ट्राई तो कर रही हूँ थोड़ी सी और इम्प्रूव करने के लिए। तो यहाँ पे मेरे दोनों केक रेडी हो ही गए थे। चलो मैं आपको दिखा देती हूँ दोनों साथ में। इससे आप इसको भी कंपेयर कर सकते हो, एक हमारा हाफ के जी का है और एक वन के जी का है। क्लाइंट ने दोनों केक के साथ पिक्चर भी शेयर किया है, आप वो ज़रूर देखना वीडियो के एंड पे।
ये वन के जी का जो पाइनएप्पल केक है उसे मैंने सेवन हंड्रेड चार्ज किया था और जो Chocolate का हाफ के जी है उसको मैंने फोर थर्टी चार्ज किया था। I hope आज की भी वीडियो अच्छी लगी हो। Thank you.